Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Studytime With Priyanka. So आज के इस वीडियो में हम आपके class 12 history book का 11 chapter that is Rebels and the raj को ही कंटिन्यू करेंगे। सो, ये वीडियो इस चैप्टर का लास्ट पार्ट है एंड आज के इस वीडियो में हम इस चैप्टर को कंक्लूड करने वाले हैं। सो, इस वीडियो में हम लोग topic number third, fourth and fifth को डिस्कस करने वाले हैं। सो, आज का ये वीडियो थोड़ा ज़्यादा ही लंबा होने वाला है क्योंकि हम लोग इस वीडियो में तीन तीन टॉपिक्स को बहुत ही अच्छी तरीके से डिस्कस करेंगे। सो, अगर आप चाहो देन वीडियो का स्पीड बढ़ा के भी देख सकते हो to save your time, but please it's a request कि वीडियो के अंत तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको ये चैप्टर बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आएगा। एंड अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैप्टर के प्रीवियस पार्ट को नहीं देखा है then please check out my description box, link आपको मिल जाएगा। So now without further delay, let's get started. So the name of the third topic of this chapter is what the rebels wanted, यानी कि आखिर rebels क्या चाहते थे। सो rebels उन सारे विद्रोही लोगों को कहा गया है जिन्होंने 1857 के रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट किया था। चाहे हम लोग सिपाहीज की बात करें या फिर जो ऑर्डिनरी पीपल थे, जो इंडियन पीपल थे, उनकी बात करें। सो आखिर rebels चाहते क्या थे, उनके द्वारा 1857 का रिवॉल्ट क्यों किया गया था। सो इस क्वेश्चन का आंसर हमें इस टॉपिक में मिलने वाला है। सो, सबसे पहले हमें इंपॉर्टेंट सोर्सेज के बारे में बता रखा है जिसके थ्रू हमें इस रेबल के बारे में इंफॉर्मेशन मिलता है। सो, 1857 के रिवॉल्ट या फिर रेबेलियन से रिलेटेड हमारे पास ज़्यादातर जो एविडेंस एंड जो सोर्सेज है सो वो खासकर ब्रिटिशर्स के द्वारा ही प्रोड्यूस किए गए हैं एंड उनके द्वारा ही सर्कुलेट किए गए हैं, यानी कि स्प्रेड किए गए हैं। सो ब्रिटिशर्स ने अपने अकाउंट्स में rebels को बहुत ही ज़्यादा अनग्रेटफुल एंड बारबेरिक पीपल के रूप में रिप्रेजेंट किया है। यानी कि अगर हम लोग ब्रिटिशर्स के द्वारा इस रिवॉल्ट से रिलेटेड जो भी सोर्सेज प्रोवाइड किया गया है, सो अगर हम लोग उन सारे सोर्सेज से उस टाइम पीरियड के बारे में पता लगाने की कोशिश करते हैं, उस रिवॉल्ट के बारे में पता लगाने की कोशिश करते हैं, सो ब्रिटिशर्स के द्वारा कुछ ऐसे एविडेंस को दिया गया है जिसको पढ़ने के बाद हमें ऐसा लगता है कि हमारे जो इंडियन सिपाहीज थे, हमारे जो इंडियन पीपल थे, जो rebels पीपल थे, सो वो लोग बहुत ही ज़्यादा अनग्रेटफुल पीपल थे एंड वो लोग बहुत ही ज़्यादा बारबेरिक पीपल थे, यानी कि बहुत ही ज़्यादा अनसिविलाइज पीपल थे। उन्होंने बहुत ज़्यादा गलत किया है ब्रिटिशर्स के साथ। सो इस तरीके से ब्रिटिशर्स के द्वारा अपने अकाउंट्स में पूरा ही जो रिवॉल्ट था उसको डिस्क्राइब किया गया है। सो, इसी वजह से जब हम लोग ब्रिटिशर्स के सोर्सेज को या फिर एविडेंस को पढ़ते हैं देन हमें एक्चुअल में rebels क्या चाहते थे, rebels का क्या पॉइंट ऑफ व्यू था, उनका क्या पर्सपेक्टिव था इस रिवॉल्ट को लेकर, सो उसके बारे में इतना इन्फॉर्मेशन नहीं मिलता है। एंड अगर हम लोग 1857 के रिवॉल्ट की विनर की बात करें कि आखिर इस रिवॉल्ट में कौन जीतता है, सो इस रिवॉल्ट में एट द लास्ट ब्रिटिशर्स ही जीत जाते हैं। सो ब्रिटिशर्स जैसे कि विनर होते हैं, वो विक्टर्स होते हैं, सो एक विनर के रूप में वो अपने ट्रायल्स एंड ट्रिबुलेशन को रिकॉर्ड करते हैं अपने अकाउंट्स में एंड साथ ही साथ अपने हीरोइज्म को रिकॉर्ड करते हैं, यानी कि इस रिवॉल्ट को सप्रेस करने के लिए उनको कौन से कौन से डिफिकल्टीज फेस करना पड़ा, इस रिवॉल्ट में उन्होंने किस तरीके से बहुत ज़्यादा सफरिंग किया, उनको किस तरीके से बहुत सारे डिफिकल्टीज को फेस करना पड़ा, सो इन सारी चीज़ों को उन्होंने अपने अकाउंट में लिखा है और साथ ही साथ अपने हीरोइज्म यानी कि ब्रिटिशर्स कितना ज़्यादा ब्रेव थे, उनके करेज को डिस्क्राइब किया गया है कि उन्होंने किस तरीके से नॉर्थन इंडिया को दोबारा से रिकैप्चर कर लिया, किस तरीके से उन्होंने सारे ही सिपॉयज़ को, सारे ही जो इंडियन पीपल थे उनको इस रिवॉल्ट में हरा दिया है। सो ब्रिटिशर्स ने अपने अकाउंट में अपने पॉइंट ऑफ व्यू से लिखा है, उन्होंने अपनी तारीफ की है कि हम लोगों ने किस तरीके से इस रिवॉल्ट को सप्रेस कर दिया है एंड उन्होंने जो इंडियंस का पॉइंट ऑफ व्यू था सो उसको दबा दिया है। इंडियंस को बहुत ही ज़्यादा अनग्रेटफुल एंड बारबेरिक पीपल के रूप में डिस्क्राइब किया है। सो ब्रिटिशर्स के द्वारा ना सिर्फ 1857 के रेबल को सप्रेस किया गया, उसको दबाया गया, बल्कि साथ ही साथ Rebels का जो वॉइस था, उनका जो डिमांड था, उसको भी साइलेंट किया गया। यानी कि आखिर Rebels पीपल जो थे वो लोग क्या चाहते थे, उन्होंने किन सारे रीजंस की वजह से हमारे ऊपर अटैक किया था, हमारे खिलाफ में उन्होंने विद्रोह किया था। सो उनका जो डिमांड था, उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू था, उनका जो आप कह सकते हैं वॉइस था, सो उसको भी दबाया गया। सो आखिर हमें Rebels का क्या पॉइंट ऑफ व्यू था, सो इससे रिलेटेड ज़्यादा इन्फॉर्मेशन क्यों नहीं मिलता है? सो, बहुत ही कम ऐसे Rebels थे जिन्होंने अपना जो वर्जन है, यानी कि अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है, उनका क्या व्यूज़ था इस रेबल को लेकर, उन्होंने किन सारे रीजंस की वजह से इस रेबेलियन को किया था ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में। सो, ऐसे बहुत ही कम रेबल पीपल है जिन्होंने इन सारी चीज़ों को रिकॉर्ड किया है, क्योंकि ज़्यादातर जो सिपाहीज एंड जो ऑर्डिनरी पीपल थे सो वो लोग पढ़े लिखे नहीं थे। सो इसी वजह से वो लोग अपने पॉइंट ऑफ व्यू को अकाउंट्स में रिकॉर्ड नहीं कर पाए। सो, अगर हम लोग Rebels के पॉइंट ऑफ व्यू को जानना चाहते हैं देन हमारे पास थोड़ा बहुत जो अकाउंट है जो कि Rebels के द्वारा खुद रिकॉर्ड किया गया था, सो उसके थ्रू हमें उनके पॉइंट ऑफ व्यू के बारे में पता लगता है। एंड रेबेलियन के दौरान Rebels के द्वारा जो प्रोक्लेमेशन किया जाता था, यानी कि जो घोषणाएं की जाती थी या फिर जो इश्तिहार्स को दिया जाता था, यानी कि जो नोटिफिकेशंस को दिया जाता था, खासकर रेबल लीडर्स के द्वारा, जिसके थ्रू वो लोग अपने आइडियाज़ को प्रोपगेट करते थे, अपने आइडियाज़ को स्प्रेड करते थे एंड सारे ही लोगों को परसुएट करने की कोशिश करते थे कि सारे ही लोग इस रिवॉल्ट को ज्वाइन करें और ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में फाइट करें। सो, इन सारे सोर्सेज के द्वारा थोड़ा बहुत हमें Rebels के पॉइंट ऑफ व्यू यानी कि उनके पर्सपेक्टिव के बारे में इंफॉर्मेशन मिलता है। सो, जब हम लोग 1857 के रिवॉल्ट में क्या कुछ हुआ था, सो उस चीज़ को रिकंस्ट्रक्ट करने की कोशिश करते हैं, देन उसके लिए हमें ना चाहते हुए भी खासकर उन्हीं सारे सोर्सेज के ऊपर डिपेंड होना पड़ता है जो कि ब्रिटिशर्स के द्वारा लिखे गए थे। सो, उन सारे सोर्सेज से हमें ऑफिशियल्स का जो माइंड था, उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू था, सो उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलता है। एंड आखिर Rebels क्या चाहते थे, उनका क्या पर्सपेक्टिव था इस रेबेलियन को लेकर, उनके क्या व्यूज़ थे, सो उन सारी चीज़ों के बारे में हमें बहुत ही ज़्यादा कम इन्फॉर्मेशन मिलता है। सो आई होप कि आपको टॉपिक नंबर थर्ड का इंट्रोडक्शन समझ में आ गया होगा। ना जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है topic number 3.1 the vision of unity. So इस टॉपिक में हमें 1857 के रिवॉल्ट में हिंदूज एंड मुस्लिम पीपल के बीच में जो यूनिटी था, जो एकता था, सो उसके बारे में बता रखा है। सो 1857 के रिवॉल्ट में रेबल लीडर्स के द्वारा जितने भी प्रोक्लेमेशंस को किए गए थे, यानी कि जितने भी घोषणाएं की गई थी, जितने भी नोटिफिकेशन को इशू करवाया गया था, सो उसमें बार बार सोसाइटी में रहने वाले हर एक सेक्शन को अपील किया जा रहा था, चाहे वो किसी भी कास्ट से बिलोंग करते थे, चाहे वो किसी भी रिलीजन को फॉलो करते थे, किसी भी धर्म को फॉलो करते थे। सो सोसाइटी में रहने वाले हर एक लोगों से ये अपील किया जा रहा था कि आप लोग 1857 के रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट करो और हमारी मदद करो, जिसके द्वारा हम लोग फिरंगियों को यानी कि ब्रिटिशर्स को अपने देश से भगा सके। इनफैक्ट ज़्यादातर जो प्रोक्लेमेशंस थे 1857 के रिवॉल्ट से रिलेटेड, सो वो मुस्लिम प्रिंसेस के द्वारा ही इशू करवाया जाता था या फिर उनके नाम पे ही इशू करवाया जाता था। बट उस दौरान भी हिंदूज़ का जो सेंटिमेंट्स है यानी कि हिंदू पीपल का जो भावना है, उनका जो विचार है, सो उसको रिस्पेक्ट करते हुए ही प्रोक्लेमेशन को इशू करवाया जाता था। सो 1857 का जो रिवॉल्ट था, ये जो रिबेलियन था, सो इसको एक ऐसे वार के रूप में देखा जाने लगा जिसमें अगर जीत होती है देन हिंदूज एंड मुस्लिम दोनों की ही जीत होगी, एंड अगर हार होती है देन हिंदूज एंड मुस्लिम दोनों की ही हार होगी। सो ये रिलीजन से रिलेटेड कोई भी रिवॉर्ड नहीं था, ये रिलीजन से रिलेटेड कोई भी वार नहीं था, बल्कि इसमें हिंदू एंड मुस्लिम ये लोग एक ही ग्रुप में थे, ये लोग यूनाइटेड थे एंड ये लोग साथ मिलकर ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में फाइट कर रहे थे। सो ये जो 1857 का रिवॉल्ट था इसको एक ऐसे वार के रूप में देखा जाने लगा जिसमें जो हिंदूज एंड जो मुस्लिम पीपल है वो लोग यूनाइट होकर एक साथ ही ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में फाइट कर रहे हैं। ना नेक्स्ट हमें ये बता रखा है कि कई सारे जो प्रोक्लेमेशंस थे सो वो बहादुर शाह के नाम पे भी इशू करवाए गए थे एंड उसमें लोगों से अपील किया जा रहा था कि आप लोग जो है ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में फाइट करो under the standard of both Mohammad and Mahavir. So जो मुस्लिम पीपल थे सो उनको, अ, मोहम्मद का वास्ता दिया जा रहा था कि मोहम्मद के नाम पे आप लोग ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में फाइट करना है, एंड जो हिंदू पीपल थे उनको महावीर का वास्ता दिया जा रहा था कि महावीर के नाम पे हमें ब्रिटिशर्स को अपने कंट्री से भगाना है। एंड ये सच में बहुत ही ज़्यादा रिमार्केबल बात है कि 1857 की रिवॉल्ट में, इस अपराइजिंग में हिंदूज एंड मुस्लिम पीपल के बीच में ये जो रिलीजन का एक जो डिफरेंस है, सो ये डिफरेंस बहुत ही ज़्यादा हार्डली नोटिसेबल था despite British attempt to create such division. So Britishers के द्वारा कोशिश किया गया कि हिंदूज एंड मुस्लिम पीपल को हम लोग डिवाइड करते, बट इसके बावजूद भी इस रेबेलियन में हिंदूज एंड मुस्लिम पीपल के बीच में ये जो रिलीजन का डिफरेंस था सो ये बहुत ही ज़्यादा हार्डली नोटिसेबल था। सो इसका हमें एक एग्जाम्पल भी दे रखा है कि आखिर किस तरीके से ब्रिटिशर्स ने हिंदू एंड मुस्लिम पीपल के बीच में डिवीजन क्रिएट करने की कोशिश की थी। सो बरेली में जो कि वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में है, सो दिसंबर 1857 में ब्रिटिशर्स के द्वारा लगभग रुपीज़ फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का खर्चा किया गया था ताकि जो हिंदू पॉपुलेशन है सो उनको मुस्लिम के अगेंस्ट में भड़काया जा सके। सो ब्रिटिशर्स के द्वारा इतना ज़्यादा पैसे को इन्वेस्ट किया गया था, बट उनका ये जो अटैम्प्ट था ये फेल हो जाता है। इतना ज़्यादा खर्चा करने के बावजूद भी वो लोग फेल हो जाते हैं हिंदूज एंड मुस्लिम पीपल के बीच में एक डिवीज़न को क्रिएट करने के लिए। सो ये भी एक बहुत ही बड़ा फैक्टर था, एक रीज़न था जिसकी वजह से 1857 का जो रिवॉल्ट था वो इतने लंबे टाइम तक टिकता है एंड ये ऑलमोस्ट सक्सेसफुल हो ही जाता है नॉर्थन इंडिया से ब्रिटिशर्स को भगाने में, क्योंकि इस रिवॉल्ट में Hindu and Muslim people united थे। So with this topic number 3.1 भी कंप्लीट होता है। नाउ हमारा नेक्स्ट टॉपिक है topic number 3.2 against the symbol of oppression. So 1857 के रिवॉल्ट में जितने भी प्रोक्लेमेशंस को इशू करवाया गया था सो, उसमें ऐसी चीज़ें जो कि इवन ब्रिटिशर्स के रूल से भी एसोसिएटेड है, यानी कि ब्रिटिशर्स के रूल से रिलेटेड है, कनेक्टेड है, सो उन सारी चीज़ों को भी कम्प्लीटली रिजेक्ट करने की बात की गई है इन सारे प्रोक्लेमेशन में। सो, इन सारे प्रोक्लेमेशन में हमें ये देखने को मिलता है कि ब्रिटिशर्स को कंडेम किया गया है, उनकी बहुत ही ज़्यादा निंदा की गई है कि उन्होंने हमारा जो टेरिटरी है, हमारा जो किंगडम है, सो उसको बहुत ही इलीगल तरीके से एनेक्स कर लिया है। साथ ही साथ ब्रिटिशर्स के द्वारा हमारे इंडियन रूलर्स के साथ जो भी ट्रीटीज़ को साइन किया गया था, जो भी एग्रीमेंट किया गया था, सो वो सारे एग्रीमेंट किस तरीके से ब्रिटिशर्स तोड़ रहे थे, सो इस चीज़ को लेकर भी ब्रिटिशर्स को बहुत ही ज़्यादा कंडेम किया गया है, उनकी निंदा की गई है। एंड रेबल लीडर्स के द्वारा ये कहा गया कि हम लोग ब्रिटिशर्स के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं, ब्रिटिशर्स विश्वास करने के लायक नहीं है। एंड इन सब के साथ साथ ब्रिटिशर्स का जो लैंड रेवेन्यू का सेटलमेंट था, जो सिस्टम था, सो उसको भी बहुत ही ज़्यादा कंडेम किया गया, क्योंकि इसकी वजह से उनके एरियाज़ में जो लैंड होल्डर्स थे, जो ज़मींदार या फिर जो तालुकदार्स थे, सो उनको उन्हीं के लैंड से बेदखल किया गया, चाहे हम लोग बिग ज़मींदार की बात करें, बिग लैंड होल्डर्स की बात करें या फिर स्मॉल लैंड होल्डर्स की बात करें। एंड इसके साथ साथ ब्रिटिशर्स के द्वारा जो फॉरेन कॉमर्स किया जाता था, यानी कि फॉरेन गुड्स का बहुत ही ज़्यादा इंपोर्ट होता था इंडिया में, सो इस वजह से इंडिया में जो इंडियन गुड्स थे, जो आर्टिशियंस एंड जो वीवर्स थे, सो उन लोगों का जो कॉमर्स था, उन लोगों का जो ट्रेड वगैरह था, सो वो बर्बाद हो चुका था। सो 1857 के प्रोक्लेमेशन में ना सिर्फ ब्रिटिशर्स को टारगेट किया जा रहा था, बल्कि ब्रिटिशर्स के द्वारा इंडिया में जो कुछ भी लागू करवाया गया था, सो हर एक चीज़ की निंदा की जा रही थी। So every aspect of British rule, Britishers के रूल से जो कुछ भी रिलेटेड था, सो हर एक चीज़ के ऊपर अटैक किया जा रहा था। एंड फिरंगियों को यानी कि ब्रिटिशर्स को बहुत ही ज़्यादा एक्यूज़ किया जा रहा था, उनकी निंदा की जा रही थी कि उन्होंने एक ऐसा जो हमारा वे ऑफ लाइफ था, जिससे हम लोग फैमिलियर थे, जिससे हम लोग बहुत ज़्यादा खुश थे, जिसको हम लोग चाहते थे, जिसकी हम लोग बहुत ही ज़्यादा प्रशंसा करते थे, सो वो जो हमारा वे ऑफ लाइफ था, सो उस वे ऑफ लाइफ को ब्रिटिशर्स ने डिस्ट्रॉय करके रख दिया। सो अब जो Rebels थे वो उस वर्ल्ड को रीस्टोर करना चाहते थे जिस वर्ल्ड में पहले वो रहते थे, यानी कि ब्रिटिशर्स के आने से पहले इंडिया में जैसा सिस्टम था, जिस तरीके से जो इंडियन पीपल थे वो लोग रहा करते थे अपने अपने रूलर के अंडर में, सो वो जो पुराना वर्ल्ड था वो वर्ल्ड Rebels को वापस चाहिए था। ना नेक्स्ट हमें बता रखा है कि प्रोक्लेमेशन में इन सारी चीज़ों के अलावा और जो इंडियन पीपल थे उनको क्या कुछ बताया जाता था। सो प्रोक्लेमेशन उस डर को एक्सप्रेस करता था कि जो ब्रिटिशर्स है, so Britishers Hindu and Muslim people का जो रिलीजन है, जो कास्ट है, सो उसको डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं और हिंदू एंड मुस्लिम पीपल को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करना चाहते हैं। सो, इस बात को प्रोक्लेमेशन के द्वारा इंडियन पीपल को बताया जा रहा था। एंड इसी वजह से, इसी डर की वजह से कहीं ना कहीं उस टाइम पीरियड में जो भी र्यूमर्स फैल रहे थे, जो भी अफवाहें फैल रही थी, सो उन सारे र्यूमर्स के ऊपर इंडियन पीपल बिलीव कर रहे थे। चाहे हम लोग कार्ट्रेजेस की बात करें या फिर आटे में बोन्स मिलाने की बात करें या फिर जो भी और र्यूमर्स फैल रहे थे उन सारे र्यूमर्स की बात करें, सो ये लोगों के मन में एक डर था कि जो ब्रिटिशर्स है वो हमारे रिलीजन को कन्वर्ट करना चाहते हैं। एंड रिलीजन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है किसी भी टाइम पीरियड की अगर आप बात करो, अगर बात रिलीजन पे आ जाती है देन लोग अपने रिलीजन को, अपने धर्म को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। सो ही एक मेन रीज़न था जिस वजह से जो इंडियन पीपल थे वो लोग इन सारे र्यूमर्स के ऊपर बिलीव कर रहे थे। एंड इन्हीं सारी चीज़ों का रिजल्ट निकलता है 1857 का रिवॉल्ट। सो प्रोक्लेमेशंस के द्वारा, घोषणाओं के द्वारा बार बार जो कॉमन पीपल थे उनसे अपील किया जा रहा था कि हमें एक साथ यूनाइट होना है और हमें अपने लाइवलीहुड के लिए, अपना जो रोजगार है उसके लिए फाइट करना है, अपने फेथ के लिए, अपना जो धर्म है उसके लिए फाइट करना है, अपने ऑनर के लिए यानी कि हमारा जो सम्मान है उसके लिए फाइट करना है, अपने आइडेंटिटी यानी कि हमारा जो एक नाम है, हमारा जो पहचान है उसके लिए फाइट करना है। सो हमें ग्रेटर पब्लिक गुड के लिए फाइट करना है, यानी कि इंडिविजुअली हमें अपने खुद के लिए फाइट नहीं करना है बल्कि हमें पूरे सोसाइटी के लिए, अपने पूरे कंट्री के लिए ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में फाइट करना है। सो, इस तरीके से प्रोक्लेमेशंस के द्वारा लोगों को मोटिवेट किया जा रहा था कि सारे ही लोग एक साथ यूनाइट हो एंड ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में फाइट करें। नेक्स्ट हमें बता रखे हैं about the rebels against the moneylenders. So ज़्यादातर प्लेसेस में ये जो रेबेलियन था, ये जो विद्रोह था, सो ये ना सिर्फ ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में था बल्कि उन सारे लोगों के अगेंस्ट में भी था जो कि ब्रिटिशर्स के अलाइज थे, यानी कि जो कि ब्रिटिशर्स के रूल को सपोर्ट करते थे, जो कि ब्रिटिशर्स के फ्रेंड थे या फिर जो लोकल ऑपरेसर्स थे, यानी कि हमारी कंट्री के ही ऐसे लोग जो कि पीजेंट्स को बहुत ही ज़्यादा सप्रेस करते थे, पीजेंट्स के ऊपर बहुत ही ज़्यादा अत्याचार करते थे। सो इस रिवॉल्ट के द्वारा पीजेंट्स को एक मौका मिल गया कि हम लोग ना सिर्फ ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में फाइट करें, उनके अगेंस्ट में विद्रोह करें, बल्कि जो लोकल ऑपरेसर्स है जैसे कि मनी लैंडर्स, सो उनके अगेंस्ट में भी हम लोग फाइट कर सकते हैं। So in the villages they burnt account books and ransacked money lenders houses. So लोगों के लिए एक जो मेन दुश्मन था वो था मनी लैंडर्स, क्योंकि मनी लैंडर्स जो होते थे वो लोग लोन के बदले में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट को चार्ज करते थे। सो इसी वजह से कॉमन पीपल के द्वारा मनी लैंडर्स के पास जो अकाउंट बुक्स था सो उसको बंद कर दिया गया एंड उनके जो हाउसेस थे सो उनको लूटा गया। सो इन सारी चीज़ों से हमें एक ग्लिम्स मिलता है, यानी कि हमें एक झलक मिलता है कि जो रेबल पीपल थे सो अब वो ज़्यादा एगेलिटेरियन सोसाइटी चाहते थे। दैट मीन्स कि जो रेबल पीपल थे, जो इंडियन पीपल थे, सो भले ही वो उस पुराने वर्ल्ड को वापस चाहते थे जो कि ब्रिटिशर्स के आने से पहले था, बट साथ ही साथ वो अपने लिए एक ऐसे न्यू वर्ल्ड को भी क्रिएट करना चाहते थे जिस वर्ल्ड में उनके ऊपर किसी के द्वारा भी अत्याचार ना किया जाए, ना ही मनी लैंडर्स के द्वारा, ना ही ज़मींदार के द्वारा, ना ही तालुकदार्स के द्वारा या फिर ना ही राजाओं के द्वारा। सो वो एक ज़्यादा एगेलिटेरियन सोसाइटी चाहते थे जहाँ पे वे लोग इक्वली एक साथ मिलकर रह सके। So with this topic number 3.2 भी कंप्लीट होता है। आई होप कि आपको सारे ही टॉपिक्स बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ रहे होंगे। ना हमारे नेक्स्ट टॉपिक है टॉपिक नंबर 3.3, the search for alternative power. So जब Rebels के द्वारा दिल्ली, लखनऊ एंड कानपुर जैसे टाउन्स में ब्रिटिशर्स का जो रूल था सो उसको हटा दिया गया, जब इन सारे शहरों में ब्रिटिशर्स का जो रूल था वो कोलैप्स हो गया, सो उसके बाद Rebels के द्वारा इन सारे शहरों में एक structure of authority and administration को स्टेबलाइज किया गया। सो जब दिल्ली, लखनऊ एंड कानपुर में ब्रिटिशर्स का जो अथॉरिटी था, उनका जो एडमिनिस्ट्रेशन था, सो उनको जब हटाया गया, सो उसकी जगह पे अब एक new authority and new administration को भी स्टेबलाइज करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था। सो Rebels के द्वारा इन सारे शहरों में एक न्यू अथॉरिटी यानी कि एक पावर को और एक एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को स्टेबलाइज किया गया। सो भले ही ये जो न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था जो कि Rebels के द्वारा इन सारे शहरों में स्टेबलाइज किया गया था वो बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट लीव था, यानी कि वो लंबे टाइम तक नहीं टिक पाया, बट फिर भी हमें इसके द्वारा ये पता लगता है कि जो रेबल लीडर्स थे सो वो उसी वर्ल्ड को रीस्टोर करने की कोशिश कर रहे थे जो कि ब्रिटिशर्स के आने से पहले था, यानी कि एटीन सेंचुरी के टाइम पीरियड के दौरान। जो वर्ल्ड था, जिस वर्ल्ड में कॉमन पीपल रहा करते थे, सो उसी पुराने वर्ल्ड को जो रेबल लीडर्स थे वो वापस लाना चाहते थे। सो, हमें ये किस तरीके से पता लगता है कि Rebels के द्वारा वो जो पुराना वर्ल्ड था उस वर्ल्ड को रीस्टोर करने की कोशिश की जा रही थी। सो Rebels के द्वारा इन सारे शहरों में जिस तरीके के एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को स्टेबलाइज किया गया था, सो उस एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम से हमें पुराने वर्ल्ड का एक झलक मिलता है। जैसे कि लीडर्स के द्वारा कोर्ट का जो कल्चर था उसको स्टार्ट किया गया, यानी कि राज दरबार का जो कल्चर था, एक राजा होता है, उसके कई सारे मिनिस्टर्स होते हैं एंड वो लोग मिलके पूरा एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं। सो इस तरीके का कोर्ट का जो व्यवस्था था, जो कल्चर था, सो उसको दिल्ली, लखनऊ एंड कानपुर में रीस्टेबलाइज किया गया। साथ ही साथ अलग अलग पोस्ट के लिए Rebels के द्वारा अपॉइंटमेंट्स किए गए, न्यू अरेंजमेंट को सेटअप किया गया for the collection of land revenue and for the payment of troops. So जो अब इंडियन ट्रूप्स है, सो उनको किस तरीके से पेमेंट देना है, सो उससे रिलेटेड न्यू अरेंजमेंट्स को किए गए, लैंड रेवेन्यू को किस तरीके से कलेक्ट करना है, सो उससे रिलेटेड एक न्यू सिस्टम को स्टेबलाइज किया गया। एंड साथ ही साथ ये ऑर्डर दिया गया कि शहर में जो भी लूटपाट हो रहा है, जो भी प्लंडर हो रहा है, सो उसको भी स्टॉप किया जाए। एंड इन सब के साथ साथ साइड बाय साइड प्लानिंग्स भी किया जा रहा था कि ब्रिटिशर्स के द्वारा दोबारा से अगर इन सारे टाउन्स में अटैक किया जाएगा, सो हम लोग इस बैटल में किस तरीके से फाइट करेंगे। चेन ऑफ कमांड को लेट डाउन किया गया in the army. Chain of command यानी कि किसी भी आर्मी ग्रुप में आ, कौन कमांडर होगा जो कि उस आर्मी ग्रुप को लीड करेगा, एंड अगर उनका डेथ हो जाता है बैटल के दौरान, सो उनके बाद नेक्स्ट कौन इस आर्मी ग्रुप को लीड करेगा, सो इसको चेन ऑफ कमांड कहते हैं। एक जो कमांडर है अगर उनकी डेथ हो जाती है देन दूसरा कौन कमांडर बनेगा, अगर उसकी भी डेथ हो जाती है देन तीसरा कौन कमांडर बनेगा। सो इसी चीज़ को चेन ऑफ कमांड कहा जाता है। सो रेबल लीडर्स के द्वारा चेन ऑफ कमांड को भी लेट डाउन किया गया। सो रेबल लीडर्स के द्वारा जिस न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर को स्टेबलाइज किया गया था, सो उसका जो प्राइमरी एम था वो था to meet the demands of the war, यानी कि ब्रिटिशर्स इतनी आसानी से इन सारे शहरों को तो छोड़ेंगे नहीं, ब्रिटिशर्स के द्वारा काउंटर अटैक भी किया जाएगा। सो उसी काउंटर अटैक के साथ हमें डील करना है, वार में जो भी डिमांड होगा सो उसको हमें फुलफिल करना है। सो यही एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव था। नेक्स्ट हम ये बता रखा है कि ज़्यादातर केसेस में हमें ये देखने को मिला कि ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर था जो कि रेबल लीडर्स के द्वारा उन सारे शहरों में स्टेबलाइज किया गया था, सो वो सर्वाइव नहीं कर पाता है। ब्रिटिशर्स के द्वारा जब काउंटर अटैक किया जाता है, सो उस काउंटर अटैक में ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर था सो वो सर्वाइव नहीं कर पाता है, यानी कि ज़्यादा लंबे टाइम तक नहीं टिक पाता है। बट अगर हम लोग पर्टिकुलरली अवध की बात करें, जहाँ पे ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में जो रेजिस्टेंस था वो बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक टिकता है। सो लखनऊ कोर्ट में बार बार काउंटर अटैक के लिए Rebels के द्वारा प्लानिंग किया जा रहा था, जो चेन ऑफ कमांड है सो वो भी Rebels के द्वारा लेट डाउन किया जा रहा था। सो अवध में ही ये जो 1857 का रिवॉल्ट था, सो ये सबसे लंबे टाइम तक टिकता है। एंड इसी वजह से लास्ट टॉपिक में भी हम लोगों ने अवध के बारे में बहुत ही डिटेल वे में डिस्कस किया था, क्योंकि अवध एक मेजर सेंटर बन चुका था 1857 के रिवॉल्ट का।
सो, इस एरिया में लगभग लास्ट मंथ ऑफ 1857 में रेबेलियन स्टार्ट हुआ था एंड इस रेबेलियन को क्रश करते करते अर्ली पार्ट ऑफ 1858 का टाइम पीरियड लग गया। सो, इसी से हमें ये पता लगता है कि अवध में इस रेबेलियन को क्रश करना ब्रिटिशर्स के लिए कितना ज़्यादा मुश्किल था। सो विद दिस हमारा पूरा ही जो टॉपिक थर्ड है वो कंप्लीट हो जाता है। ना जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है टॉपिक नंबर फोर रिप्रेशन। सो इस टॉपिक में हमें बता रखा है कि ब्रिटिशर्स के द्वारा किस तरीके से 1857 के रिवॉल्ट को सप्रेस किया गया, यानी कि उसको दबाया गया, एंड किस तरीके से ब्रिटिशर्स इस रिवॉल्ट में जीत जाते हैं। सो 1857 के रिवॉल्ट से रिलेटेड हमारे पास जितने भी अकाउंट्स है, जितने भी सोर्सेस है या फिर एविडेंस है, सो उन सारी चीज़ों से ये बहुत ही अच्छी तरीके से क्लियर है कि ब्रिटिशर्स के लिए 1857 के रिवॉल्ट को क्रश करना, उसको दबाना या फिर उसको सप्रेस करना इतना भी ज़्यादा ईजी नहीं था। सो, इस रिवॉल्ट को क्रश करने के लिए, इस रिवॉल्ट को सप्रेस करने के लिए ब्रिटिशर्स के द्वारा काफ़ी सारे न्यू रूल्स को भी पास किया गया था। पहले ब्रिटिशर्स के द्वारा नॉर्थन इंडिया में काफ़ी सारे सीरीज ऑफ लॉ को पास किया गया ताकि नॉर्थन इंडिया में ये जो विद्रोह है, ये जो वॉयलेंस हो रहा है, सो इसको एटलीस्ट थोड़ी देर के लिए दबाया जाए, थोड़ी देर के लिए इस वॉयलेंस को शांत किया जाए। एंड उसके बाद ब्रिटिशर्स के द्वारा और भी कई सारे ट्रुप्स को नॉर्थन इंडिया को रिकवर करने के लिए मंगवाया जाता है ब्रिटेन से। उसके बाद मई 1857 से लेकर जून 1857 तक ब्रिटिशर्स के द्वारा काफ़ी सारे एक्ट्स को भी पास किया जाता है एंड ऑलमोस्ट पूरे ही नॉर्थन इंडिया में मार्शल लॉ को इम्पोज किया जाता है। सो मार्शल लॉ क्या होता है? सो अगर किसी भी एरिया में मार्शल लॉ को इम्पोज किया जाता है सो उस एरिया को कंट्रोल करने का जो पावर होता है सो वो मिलिट्री फोर्स के हाथ में आ जाता है। सो अगर किसी भी एरिया को मिलिट्री फोर्सेस के द्वारा कंट्रोल किया जाता है एंड उस एरिया में जो नॉर्मल गवर्नमेंट का सिस्टम होता है, जो लीगल प्रोसेस होता है, उसको सस्पेंड कर दिया जाता है, सो तब हम ये कहते हैं कि उस एरिया में मार्शल लॉ को इम्पोज किया गया है। सो पूरे ही नॉर्थन इंडिया में मार्शल लॉ को इम्पोज किया गया था, यानी कि पूरे ही नॉर्थन इंडिया को कंट्रोल करने का जो पावर था सो वो मिलिट्री फोर्स के हाथ में दिया गया। साथ ही साथ जो मिलिट्री ऑफिसर्स थे एंड इवन जो ऑर्डिनरी ब्रिटन्स थे, ऑर्डिनरी ब्रिटन्स यानी कि ऐसे ब्रिटिश पीपल जो कि इंडिया में रहा करते थे नॉर्मल सिटीजन की तरह, सो इवन जो ऑर्डिनरी ब्रिटन पीपल थे सो उनको भी पावर दिया गया कि ऐसे इंडियंस जिनके ऊपर शक भी किया जा रहा है कि ये रेबेलियन हो सकता है, ये एक विद्रोही हो सकता है, सो उसको भी आप पनिश कर सकते हो, उसको भी आप मार सकते हो। सो मार्शल लॉ के दौरान नॉर्थन इंडिया में जो लॉ एंड ऑर्डर का जो ऑर्डिनरी प्रोसेस था, जो ट्रायल का प्रोसेस था, सो उसको सस्पेंड किया गया, यानी कि जिनके ऊपर भी आपको शक हो रहा है कि ये रेबेलियन हो सकता है, सो सीधा आप उसको मार दो, उसको पनिश कर दो। ये जो लॉ का प्रोसेस होता है कि पहले कोर्ट में लेके जाया जाएगा, देखा जाएगा कि सच में वो गिल्टी है कि नहीं, सच में वो एक रेबेलियन है कि नहीं, सो ये जो नॉर्मल प्रोसेस था सो इसको सस्पेंड किया गया एंड हर एक military officer and ordinary Briton को ये पावर दिया गया कि जिनके ऊपर भी आपको शक होता है आप उसको मार सकते हो। इवन ब्रिटिशर्स के द्वारा ये डिक्लेयर किया गया कि जितने भी रेबेलियन पीपल है सो उनका सिर्फ और सिर्फ एक ही पनिशमेंट है एंड वो है डेथ। सो नाउ अब जो ब्रिटिश आर्मी था, सो जब उनको इन सारे स्पेशल लॉज के द्वारा बहुत सारे स्पेशल पावर्स मिल गए एंड ब्रिटेन से भी काफ़ी सारे फोर्सेस को मंगवाया गया ताकि उनकी आर्मी को और ज़्यादा मजबूत बनाया जा सके, इंडिया में जो ब्रिटिश आर्मी ग्रुप था उसको और ज़्यादा मजबूत बनाया जा सके। सो उसके बाद ब्रिटिशर्स के द्वारा इस रिवॉल्ट को सप्रेस करने का जो काम था सो उसको स्टार्ट किया गया, उसको शुरू किया गया।
सो, सबसे पहले ब्रिटिशर्स के द्वारा दिल्ली को रिकवर किया गया। सो नेक्स्ट हम लोग यही देखेंगे कि आखिर दिल्ली को किस तरीके से रिकॉन्क्वेर किया जाता है या फिर रिकवर किया जाता है। सो, जिस तरीके से Rebels के लिए दिल्ली का एक सिंबॉलिक वैल्यू था, सिमिलरली उसी तरीके से ब्रिटिशर्स भी दिल्ली को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटर मानते थे। ब्रिटिशर्स के लिए भी दिल्ली का एक बहुत ही सिंबॉलिक वैल्यू है। सो, सबसे पहले ब्रिटिशर्स के द्वारा ये डिसाइड किया गया कि हम लोग दिल्ली को रिकॉन्क्वेर करेंगे, उसको रिकवर करेंगे। सो, दिल्ली को रिकवर करने के लिए ब्रिटिशर्स के द्वारा दोनों तरफ से अटैक किया गया, दोनों तरफ से कंबाइंड अटैक किया गया। सो, पहला जो फोर्स है सो उसको कलकत्ता से नॉर्थन इंडिया की तरफ भेजा गया एंड दूसरा जो फोर्स था उसको पंजाब से नॉर्थन इंडिया की तरफ भेजा गया दिल्ली को कॉन्क्वेर करने के लिए। एंड पंजाब का जो एरिया था वो बहुत ही ज़्यादा पीसफुल एरिया था, यानी कि पंजाब के एरिया में हमें 1857 का रिवॉर्ड नहीं देखने को मिलता है। सो ब्रिटिशर्स ने जून 1857 के अर्ली पार्ट में, यानी कि शुरुआत के टाइम पीरियड के दौरान दिल्ली को रिकवर करने की शुरुआत की थी, कोशिश की थी। एंड फाइनली दिल्ली को रिकैप्चर करते करते उनको लेट सितंबर तक का टाइम पीरियड लग जाता है, यानी कि लगभग तीन से चार महीनों का टाइम पीरियड लग जाता है दिल्ली को रिकवर करने में। सो, इससे हमें पता लगता है कि ये जो फाइटिंग हुआ था between the rebel people and the Britishers या फिर ब्रिटिश फोर्स, सो वो कितना ज़्यादा भयानक रहा होगा। सो, दोनों ही तरफ में बहुत ही ज़्यादा फाइटिंग हुआ था एंड बहुत ही ज़्यादा लॉसेस हुआ था। सो, एक रीज़न जिसकी वजह से ये जो वार था between the British forces and the rebel people in Delhi, so ये इतने लंबे टाइम तक खिंच जाता है। सो, इसका रीज़न ये था कि नॉर्थन इंडिया में जितने भी रेबल पीपल थे, सो सारे ही रेबल पीपल दिल्ली पहुंच गए थे अपने कैपिटल को डिफेंड करने के लिए, यानी कि अपने कैपिटल के बचाव करने के लिए। सो, इसी रीज़न की वजह से तीन से चार महीने का टाइम पीरियड लग जाता है ब्रिटिशर्स को दिल्ली को रिकवर करने के लिए। सो, इससे हमें ये पता लगता है कि जो इंडियन रेबल थे वो कितना ज़्यादा कड़ा टक्कर दे रहे थे ब्रिटिश ऑफिसर्स को, ब्रिटिश फोर्सेस को, कि उन्हें तीन से चार महीनों का टाइम पीरियड लग गया दिल्ली को रिकवर करने के लिए। सो ब्रिटिशर्स ने जब फर्स्ट टाइम पूरे ही इंडिया को कॉन्क्वेर किया था, सो उस दौरान जितना उन्होंने मेहनत नहीं किया होगा, उस दौरान जितना उन्होंने स्ट्रगल नहीं किया होगा, सो उससे कई ज़्यादा मेहनत, कई ज़्यादा स्ट्रगल उन्हें सेकेंड टाइम पूरे ही नॉर्थन इंडिया को रिकैप्चर करने में लग गया, पूरे ही नॉर्थन इंडिया को रिकॉन्क्वेस्ट करने में लग गया। सो 1857 के रिवॉर्ड में रेबल के द्वारा एक बहुत ही कड़ा टक्कर दिया गया था ब्रिटिश फोर्सेस को। ना हमें नेक्स्ट बता रखा है कि आखिर ब्रिटिशर्स के द्वारा गंगेटिक प्लेन्स को किस तरीके से रिकवर किया गया। सो गंगेटिक प्लेन्स यहाँ पे मतलब है रिवर गंगा के आसपास में जितने भी एरियाज है, यूपी बिहार, उन सारे एरियाज में जो इंपॉर्टेंट टाउन्स थे जहाँ पे रेबेलियन हुआ था, सो उन सारे टाउन्स को किस तरीके से ब्रिटिशर्स के द्वारा रिकवर किया गया। सो उन सारे एरियाज में भी ये जो रिकॉन्क्वेस्ट का प्रोसेस था ये बहुत ही ज़्यादा स्लो था। So British forces village by village एक एक करके पूरे एरिया को रिकॉन्क्वेर कर रहे थे। सो उन सारे एरियाज को भी रिकवर करना ब्रिटिशर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा टफ रहा। सो ब्रिटिशर्स के द्वारा जब काउंटर अटैक किया गया उन सारे एरियाज को रिकवर करने के लिए, सो ब्रिटिशर्स ने ये रियलाइज़ किया कि हम लोग एक म्यूटिनी के साथ डील नहीं कर रहे, यानी कि सिर्फ और सिर्फ जो सिपाही है वो लोग रेबेलियन नहीं कर रहे, उनके द्वारा विद्रोह नहीं किया जा रहा, बल्कि उनके द्वारा ये रियलाइज़ किया गया कि ये तो एक अपराइजिंग है, ये तो एक रिवॉल्ट है जिसमें कॉमन पीपल भी इंक्लूडेड है। सो हम लोग एक म्यूटिनी के साथ डील नहीं कर रहे, बल्कि हम लोग एक रेबेलियन के साथ, एक रिवॉल्ट के साथ डील कर रहे हैं जिसमें कॉमन पीपल भी इंक्लूडेड है। सो, इसका भी हमें एक एग्जाम्पल दे रखा है। सो, एक ब्रिटिश ऑफिशियल्स के द्वारा ये कहा गया कि अवध में लगभग थ्री फोर्थ ऑफ द जो एडल्ट मेल पॉपुलेशन थे सो वे लोग इस रेबेलियन में इंक्लूडेड थे। सो इससे हमें पता लग जाता है कि ये एक रेबेलियन था, ना कि एक म्यूटिनी था, क्योंकि म्यूटिनी सिर्फ और सिर्फ सिपाहीज के द्वारा किया जाता है एंड रेबेलियन कॉमन पीपल के द्वारा भी किया जाता है। सो, अवध के एरिया को रिकॉन्क्वेयर करने में ब्रिटिशर्स को मार्च 1858 तक का टाइम पीरियड लग गया। सो, लगातार अवध के ऊपर फाइटिंग किया गया, अटैक किया गया, काउंटर अटैक किया गया एंड फाइनली मार्च 1858 में अवध को रिकॉन्क्वेस्ट किया गया, रिकॉन्क्वेयर किया गया। सो, अवध में ही सबसे लंबे टाइम तक ये जो रेबेलियन था सो ये कंटिन्यू रहता है। नेक्स्ट हमें ये बता रखा है कि ब्रिटिशर्स के द्वारा 1857 की रिवॉल्ट को क्रश करने के लिए, उसको सप्रेस करने के लिए लार्ज स्केल में मिलिट्री पावर का इस्तेमाल किया गया था। बट ब्रिटिशर्स के द्वारा ना सिर्फ मिलिट्री पावर का इस्तेमाल किया गया था बल्कि और भी कई सारे तरीकों का इस्तेमाल किया गया था 1857 की रिवॉल्ट को क्रश करने के लिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल आज के टाइम पीरियड के यूपी के ज़्यादातर पार्ट्स में जो बड़े-बड़े लैंड होल्डर्स रहा करते थे एंड जो पीजेंट्स रहा करते थे, सो ये लोग साथ में मिलकर ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में फाइट कर रहे थे। सो ब्रिटिशर्स के द्वारा इन दोनों के बीच में जो यूनिटी था, सो इस यूनिटी को ब्रेक करने की कोशिश की गई, ये प्रॉमिस करके कि अगर जो लैंड होल्डर्स है, अगर वो लोग हमें सपोर्ट करते हैं इस रेबेलियन में, अगर वो लोग हमारे अगेंस्ट में रेबल नहीं करते हैं, देन हमने उनके जितने भी स्टेट्स को लिए हैं सो वे सारे स्टेट्स हम लोग वापस कर देंगे एंड उनको काफ़ी ज़्यादा रिवॉर्ड वगैरह भी देंगे। सो, जो रेबल लैंड होल्डर्स थे जिन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया, सो उनके और भी कई सारे लैंड्स को ले लिया गया एंड ऐसे लैंड होल्डर्स जिन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया सो उनको रिवॉर्ड दिया गया। एंड इंटरेस्टिंग बात यह है कि ज़्यादातर जो लैंड होल्डर्स थे उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया एंड कई सारे लैंड होल्डर्स ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में फाइट करते करते ही मर गए एंड कई सारे ऐसे लैंड होल्डर्स थे जो कि नेपाल भाग गए अपने आप को, अ, बचाने के लिए। उस दौरान बहुत ज़्यादा डेथ हो रहा था, इलनेस भी हो रहा था, स्टारवेशन भी हो रहा था, भूखमारी भी आ रही थी। सो अपने आप को बचाने के लिए कई सारे लैंड होल्डर्स नेपाल स्केप कर जाते हैं, यानी कि भाग जाते हैं। सो विद दिस हमारा टॉपिक नंबर 4 भी कंप्लीट होता है। सो इस तरीके से ब्रिटिशर्स के द्वारा 1857 के रिवॉल्ट को सप्रेस किया गया था। आई होप कि आपको ये भी बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। ना हमारे इस चैप्टर का जो लास्ट टॉपिक है उस टॉपिक का नाम है images of the revolt. So इस टॉपिक में हम लोग कुछ ऐसे इमेजेस के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि हमें उस टाइम पीरियड के रिवॉल्ट के बारे में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। सो, जैसे कि हम लोगों ने डिस्कस किया कि हमारे पास ऐसा ज़्यादा रिकॉर्ड्स नहीं है, ज़्यादा सोर्सेज नहीं है जिसके थ्रू हमें Rebels का जो पॉइंट ऑफ व्यू है सो उसके बारे में पता लगता है। सो, हमारे पास सिर्फ और सिर्फ Rebels के द्वारा जो कुछ प्रोक्लेमेशंस को किया गया था एंड जो भी नोटिफिकेशन, जो भी इश्तिहार्स को इशू करवाया गया था एंड इसके अलावा रेबल लीडर्स एक दूसरे के साथ जो भी लेटर्स को एक्सचेंज करते थे, सो वही सारे हमारे पास कुछ सोर्सेस है, कुछ रिकॉर्ड्स है जिसके थ्रू हमें Rebels के पॉइंट ऑफ व्यू के बारे में पता लगता है। हमारे पास ज़्यादातर जो सोर्सेस है सो वो ब्रिटिशर्स के साइड के हैं, यानी कि ब्रिटिशर्स के द्वारा लिखे गए थे, जैसे कि letters, diaries, autobiographies, official documents, images, histories, memos and report. So ये सारे ही सोर्सेज ब्रिटिशर्स के द्वारा खुद लिखे गए थे। सो इन सारे सोर्सेज में हमें ब्रिटिशर्स के पॉइंट ऑफ व्यू के बारे में पता लगता है, जिसमें उन्होंने Rebels को बहुत ही ज़्यादा बारबेरिक डिस्क्राइब किया है। एंड साथ ही साथ इन सारे सोर्सेज के द्वारा हमें ब्रिटिश ऑफिशियल्स के मन में जो फियर एंड जो एंजाइटीज़ थी, यानी कि उनके मन में जो डर था इस रिवॉल्ट को लेकर, सो उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन मिलता है। और साथ ही साथ उनका कैसा नज़रिया था Rebels को लेकर, वो लोग Rebels के बारे में क्या कुछ सोचते थे, सो इसके बारे में भी हमें इन सारे सोर्सेज के द्वारा इन्फॉर्मेशन मिलता है। ना नेक्स्ट हम ये बता रखा है कि 1857 के रिवॉल्ट से रिलेटेड जितने भी स्टोरीज है, सो उसको ब्रिटिश न्यूज़पेपर एंड मैगजीन में भी पब्लिश किया गया है। सो उसमें जो म्यूटिनर्स थे, यानी कि जो रेबेलियन पीपल थे, जो विद्रोही लोग थे इंडिया के, सो उनको एक ऐसे रूप में नरेट किया गया है, एक ऐसे रूप में दर्शाया गया है जिसमें हमें ये लगता है कि जो रेबेलियन पीपल थे वही लोग बहुत ज़्यादा ख़राब थे एंड उन्होंने ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में बहुत ज़्यादा गलत किया है। सो मैगजीन एंड न्यूज़पेपर में पूरा ही जो स्टोरी है उसको इस तरीके से दर्शाया गया है जिसमें इंडियन पीपल को ख़राब दर्शाया गया है एंड ब्रिटिशर्स को बहुत ही ज़्यादा अच्छा दर्शाया गया है। सो, जब इन सारी स्टोरीज़ को ब्रिटेन में रहने वाले लोगों के द्वारा पढ़ा जा रहा था न्यूज़पेपर में, मैगजीन में, सो उनके मन में बहुत ज़्यादा गुस्सा भर रहा था इंडियंस के प्रति एंड फिर वो लोग रिट्रीब्यूशन एंड रिवेंज का डिमांड कर रहे थे। वो लोग ये डिमांड कर रहे थे कि इंडियंस को पनिशमेंट देना चाहिए और हमें इस चीज़ का बदला चाहिए इंडियन Rebels के द्वारा ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में जो कुछ भी किया गया है, ब्रिटिशर्स को इतना ज़्यादा सफरिंग करना पड़ा है, सो इन सारी चीज़ों का अब हमें बदला चाहिए, अब हमें रिवेंज चाहिए। So British newspaper and magazine में पूरा ही जो 1857 के रिवॉल्ट का जो स्टोरी है उसको इस तरीके से रिप्रेजेंट किया गया है जिसमें इंडियंस को बहुत ही ज़्यादा ख़राब बताया गया है एंड इंडियंस को ही गलत बताया गया है कि इंडियंस ने बहुत ही ज़्यादा गलत किया ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में रिवॉल्ट को लॉन्च करके। सो 1857 के रिवॉल्ट से रिलेटेड हमारे पास काफ़ी सारे पिक्टोरियल इमेजेस भी हैं, जैसे कि paintings, pencil drawings, etchings, poster, cartoons, बाजार प्रिंट्स। सो ये सारे ही पिक्टोरियल इमेजेस ब्रिटिशर्स के द्वारा भी प्रोड्यूस किए गए हैं एंड इंडियंस के द्वारा भी प्रोड्यूस किए गए हैं। सो ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है to know about the revolt of 1857। So now next हम लोग उन्हीं सारे सोर्सेज को डिस्कस करेंगे, उन्हीं सारे पिक्टोरियल इमेजेस को डिस्कस करेंगे। सो, हमारा जो पहला सब टॉपिक है, टॉपिक नंबर फाइव का, वो है celebrating the saviours. So saviour यहाँ पे उन सारे ब्रिटिश ऑफिसर्स को कहा गया है जो कि सेवियर के रूप में, यानी कि एक रक्षक के रूप में, एक हीरो के रूप में दूसरे जो ब्रिटिश पीपल थे इंडिया में, सो उनको रेस्क्यू करते हैं, उनको बचाते हैं रेबल पीपल से। सो उन्हीं के बारे में हमें टॉपिक नंबर 5.1 में बता रखा है। सो ब्रिटिशर्स के द्वारा काफ़ी सारे इमेजेस को प्रोड्यूस किए गए हैं, जिन सारे इमेजेस को देखकर हमारे मन में अलग-अलग इमोशन एंड अलग-अलग जो रिएक्शन है वो डेवलप होते हैं रिगार्डिंग द ब्रिटिश हीरोज़ जिन्होंने इंग्लिश पीपल को सेव किया है एंड जिन्होंने रेबल को सप्रेस किया है, यानी कि रेबल को दबाया है। सो, एक ऐसा ही पिक्चर है that is the relief of Lucknow. So जैसे कि आप यहाँ पे पिक्चर को भी देख सकते हैं। सो, इस पिक्चर को कहा जाता है रिलीफ ऑफ लखनऊ। सो, इस पिक्चर में उस सीन को दर्शाया गया है जिसमें ब्रिटिशर्स को एक हीरो के रूप में, एक सेवियर के रूप में रिप्रेजेंट किया गया है। सो, उसके बारे में ही नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे। सो रिलीफ ऑफ लखनऊ ये जो पेंटिंग है ये पेंट किया गया था थॉमस जॉन बार्कर के द्वारा इन 1859, यानी कि इस रिवॉल्ट के दो साल बाद, एंड ये इसी तरीके का एक एग्जाम्पल है। नाउ नेक्स्ट हमें इसी पिक्चर के बारे में बता रखा है। इस पिक्चर में किस सीन को डिपिक्ट किया गया है एंड ये पिक्चर आखिर हमें क्या दर्शाने की कोशिश कर रही है। सो नेक्स्ट हमें इसी के बारे में बता रखा है।
सो, जब रेबल फोर्सेस के द्वारा लखनऊ को पूरी तरीके से सीज कर लिया जाता है, यानी कि चारों तरफ से घेर लिया जाता है, सो उस टाइम पीरियड के दौरान लखनऊ के जो कमिश्नर थे जिनका नाम था Henry Lawrence, so Henry Lawrence उस एरिया में रहने वाले जितने भी क्रिश्चियन पॉपुलेशन थे, यानी कि जितने भी इंग्लिश पीपल थे, सो उनको कलेक्ट करते हैं एंड वे सभी लोग एक हेवीली फोर्टिफाइड रेजिडेंसी में रेफ्यूजी सीक करते हैं, यानी कि एक प्रोटेक्टेड एरिया में जाके वो लोग छुप जाते हैं, वहाँ पे वो लोग शरण लेते हैं। सो हेनरी लॉरेंस उस रेजिडेंसी को प्रोटेक्ट करते करते मारे जाते हैं। रेबल लीडर्स के द्वारा हेनरी लॉरेंस को मार दिया जाता है, बट जो रेजिडेंसी था वो प्रोटेक्टेड रहता है under the command of colonel English. So Henry Lawrence के डेथ होने के बाद कर्नल इंग्लिश के द्वारा अपने लोगों को और उस रेजिडेंसी को प्रोटेक्ट किया जाता है। फिर 25 सितंबर में दो इंग्लिश ऑफिसर या फिर दो ब्रिटिश ऑफिसर, पहले का नाम है जेम्स आउट्रम एंड दूसरे का नाम है हेनरी हैवलॉक। सो वे लोग उस फोर्टिफाइड रेजिडेंसी में अराइव होते हैं। वहाँ पे जो रेबल फोर्सेस थे सो उनको वहाँ से हटाते हैं एंड उस रेजिडेंसी में फंसे हुए जो ब्रिटिश सोल्जर्स थे सो उनको री इन्फोर्स करते हैं, उनको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। एंड फिर 20 डेज के बाद कॉलिन कैम्बेल, जिनको ब्रिटिश फोर्स के न्यू कमांडर के रूप में अपॉइंट किया गया था, सो वो अपने फोर्सेस के साथ उस एरिया में, उस रेजिडेंसी में पहुंचते हैं एंड वहाँ पे फंसे हुए जितने भी ब्रिटिश पॉपुलेशन थे एंड जो ब्रिटिश सोल्जर्स थे सो उनको रेस्क्यू करते हैं, उनको बचाते हैं। तो ब्रिटिशर्स के अकाउंट में ये जो सीज ऑफ लखनऊ था सो इसको एक सर्वाइवल एंड हीरोइक रेसिस्टेंस की स्टोरी के रूप में देखा जाने लगा, यानी कि ब्रिटिशर्स सीज ऑफ लखनऊ को देखकर बहुत ज़्यादा प्राउड महसूस कर रहे थे कि किस तरीके से कॉलिन कैम्बेल के द्वारा दोबारा से जो फंसे हुए लोग थे सो उनको रेस्क्यू किया जाता है, उनके लाइफ उनको लौटाया जाता है। किस तरीके से जो ब्रिटिश ऑफिसर्स थे, जो ब्रिटिश कमांडर थे, सो वो रेबल लीडर्स को रेसिस्ट करते हैं, उनके अगेंस्ट में फाइट करते हैं एंड अल्टीमेटली ब्रिटिश पावर की ही जीत होती है। सो ये जो सीज ऑफ लखनऊ से रिलेटेड जो भी स्टोरी है सो ये ब्रिटिशर्स के लिए एक बहुत ही ज़्यादा प्राउड मोमेंट है कि ब्रिटिशर्स ने दोबारा से लखनऊ को सीज कर लिया एंड ब्रिटिशर्स का एट द एंड जीत होती है। सो ये जो पिक्चर है, इस पिक्चर में भी हमें उसी चीज़ को दर्शाने की कोशिश की गई है कि ब्रिटिशर्स ने किस तरीके से लखनऊ को दोबारा से रिकैप्चर कर लिया एंड अपने जो लोग थे जो कि उस रेजिडेंसी में फंसे हुए थे सो उनको किस तरीके से रेस्क्यू करते हैं। सो बार्कर का ये जो पेंटिंग है ये सेलिब्रेट करता है कैम्बल्स के एंट्री के मोमेंट को। सो जब कॉलिन कैम्बेल उस, आ, उस रेजिडेंसी में पहुंचते हैं एंड जब वो अपने लोगों को रेस्क्यू करते हैं सो उस मोमेंट को सेलिब्रेट करने के लिए ही बार्कर के द्वारा इस पेंटिंग को पेंट किया गया है। सो, जैसे कि आप इस पेंटिंग में देख सकते हैं, बीच में यहाँ पे आपको तीन ब्रिटिश ऑफिसर्स दिख रहे होंगे। सो सेंटर में जो तीन ब्रिटिश ऑफिसर्स है सो इनको ब्रिटिश हीरोज के रूप में रिप्रेजेंट किया गया है। सो, पहला जो ब्रिटिश ऑफिसर है वो है कैम्बेल, दूसरा है आउट्रम एंड तीसरा है हैवलॉक। एंड इस पेंटिंग में और दूसरे जितने भी लोगों का पिक्चर बना हुआ है सो अगर हम लोग उन सारे लोगों के हैंड्स के गेस्चर को देखते हैं, यानी कि हैंड्स की पोजीशन को देखते हैं, देन वो सारे ही लोग इन तीनों ब्रिटिश हीरोज़ की तरफ ही इशारा कर रहे हैं। सो बेसिकली जो बार्कर थे वो ये चाहते थे कि जितने भी स्पेक्टेटर्स हैं, यानी कि हम लोग जो कि इस पिक्चर को देख रहे हैं, सो हम लोग सेंटर में फोकस करें, इन तीनों ब्रिटिश हीरोज़ की तरफ ही फोकस करें। सो इसी वजह से दूसरे जितने भी लोगों को बनाया गया है सो उनके हाथों के इशारे को इन्हीं तीनों लोगों के ऊपर किया गया है।
सो सेंटर में हम इन तीनों हीरोज़ को देख सकते हैं एंड सेंटर में जो लाइट है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। इस जगह को थोड़ा सा ब्राइट बनाया गया है ताकि हमारा जो फोकस है वो इन तीनों ब्रिटिश हीरोज़ की तरफ ही पड़े। एंड इस पिक्चर के फोरग्राउंड में यानी कि सामने और जितने भी पिक्चर्स बनाया गया है सो उसमें हमें थोड़ा सा शेडो यानी कि थोड़ा सा डार्कनेस दिखाई देता है ताकि हम लोग सिर्फ और सिर्फ इन तीनों के ऊपर फोकस करें, ना कि इन सारे लोगों के ऊपर फोकस करें। नाउ इस पिक्चर में सामने में हमें जितने भी डेड बॉडीज दिखाई दे रहे हैं, जितने भी इंजर्ड पीपल दिखाई दे रहे हैं, सो वो एक टेस्टिमोनी है, यानी कि वो एक प्रमाण है, वो एक प्रूफ है कि सीज के दौरान ब्रिटिशर्स को कितना ज़्यादा सफरिंग करना पड़ा था। एंड बीच में ये जो घोड़ा है जिसके ऊपर ब्रिटिश ऑफिसर बैठे हुए हैं, सो वो उस जीत का प्रतीक है कि at the end British power की ही जीत होती है एंड जो ब्रिटिशर्स का कंट्रोल था लखनऊ में वो रीस्टेबलाइज हो जाता है। सो, इस तरीके से पिक्चर के द्वारा उस पूरे ही सीन को डिपिक्ट करने की कोशिश की गई है। सो, ये जो पेंटिंग है ये ब्रिटिश पब्लिक के लिए एक रीएश्योरेंस है जिसके थ्रू उन्हें ये पता लगता है, उन्हें ये कॉन्फिडेंस महसूस होता है कि Rebels का जो रेबेलियन था वो ख़त्म हो चुका है एंड ब्रिटिशर्स ने दोबारा से पूरी ही जगह पे अपना जो कंट्रोल था उसको रीस्टेबलाइज कर दिया है। सो, इस पिक्चर के द्वारा एक सेंस को क्रिएट करने की कोशिश की गई है कि वो जो ट्रबल टाइम था, वो जो सफरिंग का टाइम था, वो जो रेबेलियन का टाइम था वो ख़त्म हो चुका है and at the end Britishers की जीत होती है एंड ब्रिटिशर्स दोबारा से पूरे ही एरिया को कंट्रोल कर लेते हैं। सो, इस तरीके से पिक्चर्स के द्वारा भी हमें 1857 के रिवॉल्ट के बारे में पता लगता है एंड इस पिक्चर में हमें ब्रिटिशर्स के पॉइंट ऑफ व्यू के बारे में पता लगता है जिसमें जो रेबल लीडर्स थे सो उनको बहुत ज़्यादा बुरा दर्शाया गया है एंड ब्रिटिशर्स को अच्छा दर्शाया गया है, ब्रिटिशर्स को बहुत ही ज़्यादा मासूम दर्शाया गया है कि जो रेबल लीडर्स थे वो ब्रिटिशर्स के साथ बहुत ज़्यादा बुरा कर रहे थे। सो, इस तरीके से कुछ जो सोर्सेस है, कुछ जो पिक्चर्स है वो हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करता है और हमारा जो पर्सपेक्टिव है उसको चेंज कर देता है। So with this topic number 5.1 complete होता है। ना हमारा नेक्स्ट टॉपिक है टॉपिक नंबर 5.2, English women and the honour of Britain. So जो न्यूज़पेपर रिपोर्ट होता है उसमें बहुत ही ज़्यादा पावर होता है कि वो हमारे ओपिनियन को क्रिएट कर सकता है, हमारे ओपिनियन को चेंज कर सकता है। किसी भी व्यक्ति का किसी भी इवेंट्स के प्रति जो फीलिंग होता है, जो एटीट्यूड होता है, सो उसको सेव करने में न्यूज़पेपर रिपोर्ट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, यानी कि मीडिया का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। मीडिया हमें कई हद तक इन्फ्लुएंस कर सकता है। हम लोग किसी भी इवेंट को किस नज़रिए से देखते हैं, उस इवेंट का हमारा क्या पर्सपेक्टिव है, सो इन सारी चीज़ों को मीडिया चेंज करके रख देता है। मीडिया के द्वारा, न्यूज़पेपर के द्वारा, रिपोर्ट्स के द्वारा हमें जिस तरीके से इन्फॉर्मेशन को दिया जाता है, सो उस तरीके से ही फिर हम लोग उस चीज़ को सोचने लग जाते हैं। सो ब्रिटेन में रहने वाले जो ऑर्डिनरी ब्रिटिशर्स थे, सो उनको भी कुछ ऐसे रिपोर्ट्स को दिए जा रहे थे, उनके सामने कुछ ऐसे इन्फॉर्मेशंस को प्रेजेंट किए जा रहे थे जिसके थ्रू जो ब्रिटेन में रहने वाले जो नॉर्मल सिटीजन थे, सो उनको ऐसा लग रहा था कि जो रेबल लीडर्स थे वो लोग बहुत ज़्यादा ख़राब थे एंड ब्रिटिशर्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं एंड रेबल लीडर्स ने ब्रिटिशर्स के साथ बहुत ज़्यादा बुरा किया है और अब हमें बदला चाहिए, अब हमें रिवेंज चाहिए। सो, जब ब्रिटेन में ये न्यूज़ स्प्रेड हो रहा था कि इंडिया में जो इंग्लिश वुमेन एंड जो चिल्ड्रन है सो उनके साथ वॉयलेंस किया जा रहा है, रेबल लीडर्स के द्वारा उनके साथ बहुत ही ज़्यादा बुरा ट्रीटमेंट किया जा रहा है, सो इन सारे न्यूज़ को सुनने के बाद ब्रिटेन में रहने वाले जो लोग थे वे लोग रिवेंज का डिमांड कर रहे थे, वो लोग बदला लेने का डिमांड कर रहे थे।
एंड ब्रिटिश गवर्नमेंट को ये ऑर्डर दिया गया कि जिस भी तरीके से हो इंडिया में जो इनोसेंट वुमेन है एंड जो हेल्पलेस चिल्ड्रन है सो उनके ऑनर को प्रोटेक्ट किया जाए, उनके सेफ्टी को प्रोटेक्ट किया जाए। एंड इसी सीन को ब्रिटिशर्स का जो सेंटिमेंट्स था, उनके जो इमोशंस थे, उनके जो विचार थे एंड उस टाइम पीरियड के दौरान वुमेन एंड चिल्ड्रन के द्वारा कितना ज़्यादा सफरिंग किया गया था, जो कुछ भी उन्होंने एक्सपीरियंस किया था, सो ये सब कुछ आर्टिस्ट के द्वारा पेंटिंग्स में एक्सप्रेस किया गया है। सो एक ऐसा ही पेंटिंग है जिस पेंटिंग का नाम है इन मेमोरियम। सो इन मेमोरियम को जोसेफ नोवेल पैटर्न के द्वारा पेंट किया गया था 2 इयर्स आफ्टर द म्यूटिनी, यानी कि इस रिवॉल्ट के 2 साल बाद। सो, इस पेंटिंग को आप लोग ध्यान से देखिए। इस पेंटिंग को देखकर हमें ही बहुत ज़्यादा दया आ रहा है कि जो इंग्लिश वुमेन थे उनके साथ बहुत ज़्यादा गलत हो रहा था, वो लोग किस तरीके से छुप के बैठी हुई है, किस तरीके से वो लोग अपने आप को रेबल लीडर्स से, रेबल पीपल से प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रही है। सो, इस तरीके से कुछ पेंटिंग्स को बनाया जाता था, जिन सारे पेंटिंग्स को देखकर ब्रिटेन में रहने वाले जो लोग थे वो लोग बहुत ही ज़्यादा क्रोधित महसूस करते थे एंड वो लोग रिवेंज का डिमांड करते थे। सो, इस पिक्चर में हमें ये दर्शाया गया है कि जो इंग्लिश वुमेन एंड उनके जो चिल्ड्रन थे, सो वो लोग सर्कल में बैठे हुए एक साथ एक जगह पे बैठे हुए हैं एंड देखने में वो बहुत ही ज़्यादा हेल्पलेस लग रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा इनोसेंट लग रहे हैं। एंड इस पिक्चर को देखकर ये प्रतीक होता है कि ये सारे वुमेन उस चीज़ के लिए वेट कर रहे हैं जो कि नहीं होना चाहिए, यानी कि ये लोग डिसऑनर, वॉलेंस एंड डेथ के लिए वेट कर रहे हैं जो कि नहीं होना चाहिए। सो, इस तरीके से पिक्चर्स को बनाया जाता था एंड इसके थ्रू वुमेन के द्वारा जो सफरिंग किया गया है उसको डिस्क्राइब करने की कोशिश की जाती थी पेंटिंग्स के द्वारा। एंड ये कितना हद तक सही है नहीं है ये तो हमें नहीं पता, बट पेंटर्स के द्वारा इस तरीके के पिक्चर्स को डिपिक्ट किया जाता था। सो इन मेमोरियम में इस पिक्चर में हमें कहीं पे भी वॉलेंस दिखाई नहीं दे रहा है, हमें सिर्फ और सिर्फ कुछ वुमेन एंड चिल्ड्रन की पिक्चर्स ही दिखाई दे रहे हैं, बट फिर भी ये जो पिक्चर है ये वॉलेंस को ही सजेस्ट कर रहा है। इस पिक्चर में किसी भी रेबल लीडर्स को नहीं दिखाया गया है, ये नहीं दिखाया गया है कि रेबल लीडर्स इन सारे वुमेन के साथ कुछ भी बुरा ट्रीटमेंट करे, बट फिर भी इस पिक्चर को इस तरीके से बनाया गया है कि देखने के बाद हमें ऐसा ही लगता है कि ये सारे जो वुमेन है ये डर के कारण यहाँ पे छुपे हुए हैं क्योंकि इनके साथ वायलेंस हो सकता है। सो, इस पिक्चर के द्वारा हमारा जो माइंड है, हमारा जो इमेजिनेशन है, सो उसको इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की गई है। इस पिक्चर के द्वारा ब्रिटिशर्स को भड़काने की कोशिश की गई है, उनके मन में एंगर यानी कि गुस्से को क्रिएट करने की कोशिश की गई है। सो, इस पिक्चर में हमें कोई भी रेबल लीडर नहीं दिखता है, कोई भी सिपाहीज नहीं दिखता है, बट फिर भी इस पिक्चर में Rebels को बहुत ही ज़्यादा वायलेंट एंड बहुत ही ज़्यादा ब्रूटिस डिस्क्राइब किया गया है, यानी कि जो रेबल लीडर्स है वो लोग बहुत ही ज़्यादा अत्याचारी है, बहुत ही ज़्यादा अनसिविलाइज है। सो, इस तरीके से इस पिक्चर के द्वारा उस थॉट प्रोसेस को हमारे माइंड में डेवलप करने की कोशिश की गई है। इवन जो, अ, सिपाहीज है, जो Rebels है, वो इस पिक्चर में इनविजिबल है। एंड इस पिक्चर के बैकग्राउंड में हमें कुछ ब्रिटिश रेस्क्यू फोर्सेस नजर आ रहे हैं जो कि इन सारे वुमेन को, इन सारे चिल्ड्रन को प्रोटेक्ट करने के लिए एक सेवियर के रूप में, एक रक्षक के रूप में आ रहे हैं। सो, इस तरीके से इस पिक्चर के द्वारा रेबल लीडर्स को बहुत ही ज़्यादा बुरा एंड ब्रिटिश फोर्स को बहुत ही ज़्यादा अच्छा डिस्क्राइब किया गया है। ना नेक्स्ट हमें और एक 1857 के रिवॉल्ट से रिलेटेड पिक्चर के बारे में बता रखा है।
Miss Wheeler defending herself against sepoys. So इस पिक्चर के सेंटर में आप ये जो वुमेन देख रहे हैं, सो इनका नाम है मिस व्हीलर, जो कि अपने आप को डिफेंड करने के लिए, अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए सिपॉइज के अगेंस्ट में फाइट कर रही है। सो इस पिक्चर में, इस स्केच में वुमेन को एक अलग तरीके से दर्शाया गया है। इस पिक्चर में वुमेन को बहुत ही ज़्यादा हीरोइक डिस्क्राइब किया गया है, बहुत ही ज़्यादा साहसी डिस्क्राइब किया गया है, जो कि अपने आप को डिफेंड करने के लिए, अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए जो अटैकिंग Rebels है सो उनके अगेंस्ट में फाइट कर रही है। सो इस पिक्चर में मिस व्हीलर जो कि इस पिक्चर के सेंटर में है, सो वो अपने आप को डिफेंड करने के लिए, अपने ऑनर को यानी कि अपने मान सम्मान को, अ, डिफेंड करने के लिए, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए एक हाथ से ही जितने भी अटैकिंग Rebels है सो उनको मार रही है। सो इस पिक्चर में भी रेबल लीडर्स को बहुत ही ज़्यादा क्रूएल दर्शाया गया है, बहुत ही ज़्यादा बुरा, बहुत ही ज़्यादा अत्याचारी दर्शाया गया है, जो कि एक वुमेन के ऊपर अटैक कर रहे हैं। सो इस पिक्चर में चार हेल्दी हेल्दी मेल को डिपिक्ट किया गया है, जिनके एक हाथ में तलवार है एंड दूसरे हाथ में गन है, एंड ये चारों ही जो मेल है वो एक वुमेन के ऊपर अटैक कर रहे हैं। एंड ये जो, अ, वुमेन है सो ये अपने ऑनर को बचाने के लिए, अपने लाइफ को बचाने के लिए स्ट्रगल कर रही है और ये एक हाथ से उन सारे ही, अ, रेबल पीपल को मारने की कोशिश कर रही है। सो इस पिक्चर में ना सिर्फ वुमेन के स्ट्रगल को डिस्क्राइब किया गया है, बल्कि इस पिक्चर में हमें डीपर रिलीजियस कनोटेशन भी देखने को मिलता है, यानी कि इस पिक्चर का एक रिलीजियस इंटेंशन भी है एंड वो है that it is a battle to save the honour of Christianity. So ये ना सिर्फ पावर के लिए, अथॉरिटी के लिए फाइट है, बल्कि ये क्रिश्चियनिटी के ऑनर के लिए, क्रिश्चियनिटी के सम्मान के लिए भी फाइट है। सो इस पिक्चर में फ्लोर में आप देख सकते हैं कि एक बुक जो है वहाँ पर गिरा पड़ा है। सो ये जो बुक है ये बेसिकली बाइबल है। सो इस पिक्चर के थ्रू एक रिलीजियस इंटेंशन देने की भी कोशिश की गई है कि बाइबल को किस तरीके से ज़मीन में, अ, गिरा रखा है। दैट मीन्स कहीं ना कहीं जो क्रिश्चियनिटी है सो वो मुसीबत में है और हम लोग क्रिश्चियनिटी को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। सो इस तरीके से पिक्चर्स हमें अलग-अलग तरीके से इन्फ्लुएंस करते हैं। ना जो हमारे नेक्स्ट टॉपिक है वो है टॉपिक नंबर 5.3, वेंजेंस एंड रिट्रीब्यूशन। तो एज आई सेड कि इस रिवॉल्ट से रिलेटेड जितने भी विजुअल रिप्रेजेंटेशन है, यानी कि जितने भी पिक्चर्स है, जितने भी न्यूज़ है, जितने भी रिपोर्ट्स है, सो वो ब्रिटिशर्स के माइंड में बहुत ही ज़्यादा एंगर को क्रिएट कर रहा था against the rebellion. Indian rebellion people बहुत ही ज़्यादा बुरे हैं, बहुत ही ज़्यादा अत्याचारी है, क्रूएल है। सो ये एक जो पर्सपेक्टिव है, ये पर्सपेक्टिव ब्रिटेन में रहने वाले जो ऑर्डिनरी सिटीजन्स थे, जो ब्रिटिशर्स थे, सो उनके माइंड में क्रिएट हो रहा था, उनके माइंड में डेवलप हो रहा था। एंड इन सारी चीज़ों को देखने के बाद ब्रिटेन में रहने वाले ब्रिटिशर्स के द्वारा जस्टिस का डिमांड किया जा रहा था, ब्रिटिशर्स के ऑनर का डिमांड किया जा रहा था, यानी कि हमें अब जस्टिस चाहिए। Rebels ने हमारे साथ बहुत ही ज़्यादा बुरा किया है इंडिया में, सो अब हमें हमारे लोगों के लिए, अ, रिवेंज चाहिए, अब हमें जस्टिस चाहिए, अब हमें न्याय चाहिए, ब्रिटिशर्स के ऑनर को अब हमें प्रोटेक्ट करना है। एंड इस चीज़ को करने के लिए, यानी कि जस्टिस के लिए, ब्रिटिश के ऑनर के लिए जितने भी रेबल पीपल थे सो उनको बुरी तरीके से सप्रेस किया गया, उनको मारा गया।
सो, जैसे कि ब्रिटिशर्स रेबेलियन से बहुत ही ज़्यादा परेशान हो चुके थे सो अब जो ब्रिटिशर्स थे वो अब ये फील कर रहे थे कि अब हमें अपना जो ताकत है अपना जो पावर है सो उसको डिमॉन्स्ट्रेट करने का टाइम आ चुका है उसको दिखाने का टाइम आ चुका है। अब हमें दोबारा से इंडियंस के माइंड में ये बैठाना होगा कि ब्रिटिशर्स को कभी भी हराया नहीं जा सकता है इंडियन पीपल ब्रिटिशर्स से कभी भी नहीं जीत सकते हैं। सो, इसी चीज़ को रिप्रेजेंट करने के लिए इसी आइडिया को दर्शाने के लिए ब्रिटिश पेंटर्स के द्वारा और एक पेंटिंग किया गया था। सो, इसमें हमें जस्टिस को डिस्क्राइब किया गया है कि ब्रिटिशर्स के लिए क्या जस्टिस था। सो, इस पिक्चर में जस्टिस को यानी कि न्याय को एक फीमेल फिगर के रूप में डिपिक्ट किया गया है एक फीमेल फिगर के रूप में सिंबलाइज किया गया है जिसके एक हाथ में तलवार है एंड दूसरे हाथ में शील्ड है यानी कि दूसरे हाथ में कवच है। सो, अगर हम लोग इस वेमेन की पिक्चर को थोड़ा सा ध्यान से देखते हैं सो इस वेमेन का जो पोस्चर है वो बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव है। एंड इस वेमेन के फेस का जो एक्सप्रेशन है उसको देखकर हमें ये लगता है कि ये अपने गुस्से को एक्सप्रेस कर रही है और इनके मन में जो रिवेंज का यानी कि जो बदले का डिज़ायर है जो भावना है उसको एक्सप्रेस कर रही है। सो, इस पिक्चर में इस वेमेन ने जितने भी इंडियन सिपॉयज थे जो रेबल पीपल थे सो उनको अपने पैरों से कुचल रखा है और पीछे यहाँ पे कुछ इंडियन वुमेन एंड चिल्ड्रन भी दिखाई दे रहे हैं जो कि डर के मारे झुके हुए डर के मारे कांप रहे हैं। सो, इस पिक्चर के द्वारा हमें ये दर्शाने की कोशिश की गई है कि कोई भी इंडियन पीपल अगर ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में रेबेलियन करता है देन उसका यही परिणाम निकलेगा। ब्रिटिशर्स के पैरों के नीचे वो कुचल दिया जाएगा यानी कि ब्रिटिशर्स के द्वारा बहुत ही बुरी तरीके से उनको सप्रेस किया जाएगा एंड कुछ इस तरीके से उनको सप्रेस किया जाएगा कि दूसरे जो इंडियन पीपल होंगे वो भी बहुत ही ज़्यादा डर जाएंगे एंड वो लोग भी कभी ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में रेबेलियन नहीं करेंगे। So with this topic number 5.3 भी कंप्लीट होता है। ना हमारा नेक्स्ट टॉपिक है topic number 5.4 the performance of terror. So लोगों के मन में ये जो बदले की भावना थी, ये जो पनिशमेंट देने की भावना थी कि सारे ही रेबल लीडर्स को पनिश करना चाहिए, सो इस चीज़ को बहुत ही ब्रूटल तरीके से एक्सप्रेस किया गया। सो जितने भी रेबल पीपल थे उनको एग्जीक्यूट किया गया यानी कि उनको मारा गया। कई सारे ऐसे रेबल पीपल थे जिनको गन से उड़ाया गया एंड कई सारे ऐसे रेबल पीपल थे जिनको सूली से लटकाया गया। सो, जैसे कि आप इन दोनों पिक्चर्स में भी देख सकते हो, यहाँ पे लाइन बाय लाइन जितने भी रेबल पीपल थे उनको रखा गया था एंड ब्रिटिशर्स के द्वारा उनको एक साथ गोली मारा जा रहा था। एंड दूसरे पिक्चर में हमें ये दर्शाया गया है कि जो रेबल लीडर्स थे, जो रेबल पीपल थे, सो उनको सूली से किस तरीके से एक साथ लटकाया जा रहा है। सो ये कहा गया ब्रिटिशर्स के द्वारा अगर कोई भी पीपल ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में रेबेलियन करता है तो उसका सिर्फ और सिर्फ एक ही पनिशमेंट होगा, वो होगा डेथ। एंड ये सारी जो एग्जीक्यूशंस वाले इमेजेस थे सो वो ब्रिटेन में बहुत ही ज़्यादा सर्कुलेट हो रहे थे थ्रू पॉपुलर जर्नल्स यानी कि न्यूज़पेपर के द्वारा ये सब कुछ बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो रहा था एंड उन लोगों को सेटिस्फैक्शन मिल रहा था कि हमें जस्टिस मिल गया है, हमें न्याय मिल गया है। नाउ हमारा नेक्स्ट टॉपिक है topic number 5.5 no time for clemency, यानी कि हमारे पास कोई टाइम नहीं है दया दिखाने के लिए, यानी कि हमें रेबेलियंस के प्रति बिल्कुल भी दया नहीं दिखाना है। सो, जब रिवेंज का डिमांड किया जा रहा था, जब ये डिमांड किया जा रहा था कि जितने भी इंडियन पीपल है जिन्होंने इस रेबेलियन में पार्टिसिपेट किया है सो उनको हमें पनिश करना है, सो उस दौरान अगर किसी भी व्यक्ति के द्वारा ये कहा जाता था कि हमें थोड़ा सा मॉडरेट होना है, थोड़ा सा दया दिखाना है, सो उस चीज़ को भी मॉक किया जाता था, उस चीज़ का भी बहुत ही ज़्यादा मजाक उड़ाया जाता था। सो उस टाइम पीरियड के दौरान जो गवर्नर जनरल थे जिनका नाम था कैनिंग, सो उनके द्वारा ये डिक्लेयर किया गया कि हमें थोड़ा सा दया दिखाना चाहिए, हमें थोड़ा सा नरम दिल से व्यवहार करना चाहिए एंड अगर हम लोग ऐसा करेंगे देन सिपॉयज का जो लॉयलिटी था सो वो हमें वापस मिल जाएगा। बट ब्रिटिश प्रेस में उनके इस बात का बहुत ही ज़्यादा मजाक उड़ाया गया था एंड उनके इस बात को कार्टून के रूप में भी एक्सप्रेस किया गया था एंड बहुत ही ज़्यादा मजाक उड़ाया गया था। सो, यहाँ पे जो आप एक पिक्चर देख रहे हैं जिसको क्लेमेसी ऑफ कैनिन कहा जाता है, यानी कि कैनिन का दया। सो, इसमें ये डिपिक्ट करने की कोशिश की गई है कि कैनिन किस तरीके से एक फादर फिगर के रूप में जो सिपाहीज है सो उनके सिर में अपना जो प्रोटेक्टिव हैंड है उसको रख रहे हैं। एंड इस सिपाही के एक हाथ में तलवार है एंड दूसरे हाथ में डैगर है, यानी कि खंजर है एंड इन दोनों ही वेपन से ब्लड टपक रहा है। सो, इस पिक्चर के द्वारा हमें ये बताने की कोशिश की गई है कि जो कैनिन है वो ऐसे लोगों के ऊपर दया दिखाने की बात कर रहे हैं जिन्होंने हमारे लोगों को मारा है। सो, इस पिक्चर को बहुत ही ज़्यादा सर्कुलेट किया जाता है एंड इस पिक्चर के द्वारा कैनिन का बहुत ही ज़्यादा मजाक उड़ाया जाता है। सो विद दिस हमारा टॉपिक नंबर 5.5 भी कंप्लीट होता है। नाउ हमारा इस चैप्टर का जो लास्ट टॉपिक है उस टॉपिक का नाम है टॉपिक नंबर 5.6 नेशनलिस्ट इमेजरीज। सो जब ट्वेंटियथ सेंचुरी के टाइम पीरियड के दौरान दोबारा से ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में इंडिया में नेशनल मूवमेंट को लॉन्च किया जा रहा था, सो जितने भी नेशनलिस्ट लीडर्स थे सो वे लोग 1857 के जो इवेंट्स थे सो उसी से इंस्पिरेशन को लेते थे, उसी से बहुत ही ज़्यादा प्रेरित होते थे। 1857 के रिवॉल्ट में जितने भी लीडर्स थे जिन्होंने सेक्रीफाइस दिया था सो उन सारी चीज़ों से वो इंस्पिरेशन लेते थे कि जब 1857 में हमारे पूर्वजों के द्वारा ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में एक ऐसे रेबेलियन को किया गया था जिसमें ऑलमोस्ट ब्रिटिशर्स नॉर्थर्न इंडिया से गायब ही हो चुके थे, सो उसी चीज़ से नेशनलिस्ट लीडर बहुत ही ज़्यादा इंस्पायर होते हैं एंड ट्वेंटियथ सेंचुरी में नेशनल मूवमेंट को लॉन्च किया जाता है ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में। सो 1857 के रिवॉल्ट को फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, जिसमें हमारे इंडिया में जितने भी सेक्शन ऑफ पीपल थे सो वो लोग एक साथ आते हैं और इंपीरियल रूल के अगेंस्ट में, ब्रिटिशर्स के रूल के अगेंस्ट में फाइट करते हैं। एंड उस टाइम पीरियड में काफ़ी सारे art and literature and even जो हिस्ट्री राइटिंग है सो उन सारी चीज़ों ने 1857 का जो मेमोरी था सो उसको आज तक अलाइव रखा है, उसको आज तक जीवित रखा है। सो, इस रिवॉल्ट के जो लीडर्स थे सो उनको हीरोइक फिगर के रूप में रिप्रेजेंट किया गया है जिन्होंने हमारी कंट्री को इस बैटल में लीड किया। हमारी कंट्री में ब्रिटिशर्स का ये जो इतना ऑप्रेसिव इंपीरियल रूल था सो इसके अगेंस्ट में फाइट किया। नेक्स्ट हमें रानी लक्ष्मीबाई के बारे में बता रखा है। सो, रानी लक्ष्मीबाई की जो वीरता थी सो उसको डिस्क्राइब करने के लिए काफ़ी सारे हीरोइक पोएम्स भी लिखे गए हैं, जिसमें रानी लक्ष्मीबाई को एक ऐसे लीडर के रूप में डिस्क्राइब किया गया है जिनके एक हाथ में तलवार है, दूसरे हाथ में उन्होंने घोड़े की जो लगाम है उसको पकड़ रखा है और वो अपने मदरलैंड के लिए, अपनी मातृभूमि के लिए स्ट्रगल कर रही है, फ्रीडम के लिए स्ट्रगल कर रही है। सो, रानी लक्ष्मीबाई को एक मैस्कुलिन फिगर के रूप में रिप्रेजेंट किया जाता है, यानी कि एक मेल फिगर के रूप में रिप्रेजेंट किया जाता है जिन्होंने अपने एनिमीज को चेज किया, ब्रिटिश सोल्जर्स को मारा एंड रानी लक्ष्मीबाई ने बहुत ही वीरता के साथ अपने लास्ट ब्रेथ तक फाइट किया था। सो, उनका जो साहस था, उनका जो वीरता था, सो, उनकी वीरता को ही हीरोइक पोएम्स में डिस्क्राइब किया गया है। सो, रानी लक्ष्मीबाई से रिलेटेड एक बहुत ही फेमस पोएम है जिस पोएम को सुभद्रा कुमारी चौहान के द्वारा लिखा गया था दैट खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, यानी कि एक मैन की तरह उन्होंने बैटल फील्ड में बहुत ही साहस के साथ लड़ा एंड वो थी झांसी वाली रानी, यानी कि झांसी की रानी रानी लक्ष्मीबाई। एंड ज़्यादातर पेंटिंग्स में आप लोगों ने देखा होगा कि रानी लक्ष्मीबाई को डिपिक्ट किया जाता है कि वो एक बैटल फील्ड में है एंड उन्होंने एक कवच पहन रखा है, उनके एक हाथ में तलवार है एंड दूसरे हाथ से वो घोड़े को चला रही है। सो रानी लक्ष्मीबाई एक सिंबल है of the determination to resist injustice and alien rule, कि रानी लक्ष्मीबाई ने किस तरीके से ब्रिटिशर्स का जो रूल था, जो इनजस्टिस रूल था, सो उसके अगेंस्ट में उन्होंने फाइट किया था। सो आज भी हम लोग रानी लक्ष्मीबाई से बहुत ही ज़्यादा इंस्पायर होते हैं। सो विद दिस हमारा पूरा ही चैप्टर कंप्लीट होता है। आई होप कि आपको फुल चैप्टर बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। प्लीज़ इट्स अ रिक्वेस्ट कि इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। एंड अगर आपको आज का ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा then please like my video. And अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then please subscribe to my channel and press the bell icon ताकि आपको मेरे हर एक वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिल जाए। एंड अभी मैं इस चैप्टर का वन शॉट एक्सप्लेनेशन वीडियो भी बनाऊंगी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर वाला वीडियो भी बनाऊंगी। सो सारी वीडियोज़ का लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको इन सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाए। सो विद दिस आज के इस वीडियो को एंड करते हैं। So now see also in my next video. Till then bye bye and stay tuned with my channel and thanks for watching my video.